नमस्कार दोस्तों, आज होने वाला है अपना एशिया कप का वुमेन्स का टी ट्वेंटी और मज़ा आने वाला है इस टूर्नामेंट के अंदर। हम आपको बता दें कि इसके अंदर प्राइस पूल काफ़ी अच्छा होने वाला है। इसमें एक करोड़ का प्राइस पूल है, टोटल प्राइस पूल बारह करोड़ का दिखा रहा है। मतलब आप सोच सकते हैं बहुत बड़ा प्राइस पूल है, छोटा मोटा प्राइस पूल नहीं है। एक करोड़ का फर्स्ट प्राइस है। और जहाँ पे एक करोड़ का बात आता है वहाँ पे हम लोग टीम जो प्रोवाइड करते हैं उस टीम से रिजल्ट काफ़ी अच्छा मिलता है, जिसमें हज़ारों हज़ारों रुपए लोग जीतते हैं, उनके ग्रैंड लीग में रिजल्ट अच्छा आता है और इवन आप देखेंगे तो बहुत अच्छा खासा विनिंग होता है लोगों का। और ये चीज़ हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है जब लोग विन करते हैं। तो ग्रैंड लीग के अंदर तीन हज़ार पे रैंक आता है, ग्रैंड लीग के अंदर यहाँ पे बहुत अच्छा खासा रैंक, आप देखिए दो सौ पे रैंक आया है। ऊपर में देख लीजिए, ये इंग्लैंड और पाकिस्तान का हुआ था, ये अपना वर्ल्ड कप का शायद से है, ठीक है, ठीक है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का। उसके बाद आप देखेंगे तो मतलब अलग अलग पर्सन का, ये देख लीजिए, है ना, ये दीपू का, दीपू का है, तो ये यहाँ पे मुख्तर भाई का है, है ना। तो काफ़ी सारे लोग का है और बहुत अच्छा खासा लोग विनिंग करते हैं। चार सौ पे रैंक आता है, दो सौ पे रैंक आता है। और एक लीग में नहीं दोस्तों, हर एक लीग में हमने रिजल्ट दिया है। तो ये टीम आज हम लोग बताने वाले हैं, आज इंडिया वुमेन और पाकिस्तान वुमेन के ऊपर आज बात करने वाले हैं प्रॉपर, ठीक है। और आप लोग वीडियो पे बने रहना। चलिए आपको बताते हैं, फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिल जाएगा। जो ये इंडिया वुमेन और पाकिस्तान वुमेन का टीम है, ये आपको सीधा सीधा मिल जाएगा कहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख लीजिए। तो आज इसी के बारे में बात करने वाले हैं। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, जो कि हमने पहले आपको मेंशन कर दिया है कि फाइनल टीम टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए तो अब बात कर लेते हैं यहाँ पे बाकी सारी चीज़ों के ऊपर, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे विकेट कीपर सेक्शन से कौन-कौन खेलने वाला है। इंडिया की तरफ से ऋचा घोष खेलने वाली है, जो फर्स्ट प्लेयर है। सेकंड प्लेयर यहाँ पे हरमनप्रीत कौर खेलने वाली है। थर्ड यहाँ पे स्मृति मंधाना खेलने वाली है और फोर्थ यहाँ पे स्मृति शेफाली वर्मा खेलने वाली है और फाइव फिफ्थ यहाँ पे जेमिम खेलने वाली है। तो पांच प्लेयर इधर से खेलने वाली है। और बात करें हेमांता नहीं खेलने वाली और यहाँ पे शेरावत नहीं खेलने वाली है। तो पांच प्लेयर हो गया, जेमिम, शेफाली वर्मा, स्मृति मंधाना, हरमनप्रीत कौर और ऋचा घोष हो गए। कितने प्लेयर? पांच प्लेयर, है ना। पांच के बाद दीप्ति शर्मा छः, दीप्ति शर्मा खेलने वाली है छः, पूजा वस्त्राकर सात और चार बॉलर कह सकते हैं आप, जिसमें रेणुका सिंह ठाकुर और राधा यादव, आशा शोभना, शोभना आशा, ठीक है, श्रेयंका पाटिल। तो ये कुछ प्लेयर हैं। इधर से चार हो गई, कौन कौन? रेणुका सिंह ठाकुर, राधा यादव, आशा शोभना और श्रेयंका पाटिल। तो चार हो गई, चार और दो छः, छः और चार दस और एक ग्यारह प्लेयर। पाकिस्तान से कौन कौन खेलने वाले हैं? तो पाकिस्तान तरफ से लिमिटेड प्लेयर्स हैं। देखिए उसके ऊपर ज़्यादा अभी बात करेंगे, चर्चा करेंगे, सब कुछ इनके बारे में पहले ओवरव्यू देख लेते हैं, उसके बाद प्लेयर्स के ऊपर बात करेंगे, है ना। तो ओवरव्यू में हम लोग क्या देखेंगे और क्या देख रहे हैं वो बताते हैं। वैसे यहाँ पे कौन सी टीम जीतेगी आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना। अभी बात करेंगे यहाँ पे कौन सी टीम स्ट्रांग है, कौन सी टीम जीत सकती है, रियलिटी क्या है, विकेट्स कितने गिरते हैं, सिचुएशंस भी बताता है, ठीक है। तो चलिए, पिच बैटिंग फ्रेंडली है, ये श्रीलंका में मैच होगा, श्रीलंका का पिच है जिसमें बैटिंग फ्रेंडली पिच है, जिस पे स्कोरिंग होते हैं, जिस पे ये तो नहीं दिखाया गया है कि कितने स्कोर, अच्छा स्कोर दिखाए गए हैं। यहाँ पे स्पिनर्स को सपोर्ट है। स्पिनर्स को सपोर्ट होने के पीछे कारण भी है। कारण ये है कि इनके तरफ से, अपने तरफ से खुद ही देख लें आप, दीप्ति शर्मा है, उसके तरफ से बाबर आजम की माल है यहाँ पे, है ना। उसके बाद आप यहाँ पे देख लें, काफ़ी सारी है इधर। उसके बाद आप देख लें यहाँ पे एस इसाक है, एन संधू है, राधा यादव अपने तरफ से, यादव जी, उसके बाद आशा शोभना, उसके बाद ये, अब छोड़िए बाकी की बात नहीं करेंगे, इन लोगों का बात कहीं करना, मतलब स्पिनर्स हैं। श्रेयंका पाटिल अपने हो गई बहुत अच्छी वर्ल्ड क्लास, इसाक हो गई बहुत अच्छी खेलती है ना। तो स्पिनर्स ज़्यादा है। आप फास्ट बॉलर्स की बात करें तो पूजा वस्त्राकर हो गई, सना उसके तरफ से है ना, तो हैं काफ़ी सारी हैं, लेकिन स्पिनर्स भी हैं दोस्तों। स्पिनर्स के ऊपर आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। लाइन से देखिए, लाइन से कितनी spinner, spinner spinner fast bowler, एक बार देखिए आप, spinner spinner fast bowler fast bowler spinner spinner spinner, सिर्फ स्पिनर दिख रहा है। तो यही कारण है कि यहाँ पे स्पिनर्स को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है ग्राउंड पे, ठीक है। जाहिर सी बात है, लाइन से भी आप देखेंगे ऊपर से भी इधर, तो इकबाल को देख लें आप, संधू को देख लें, राधा यादव को देख लें, आशा शोभना को देख लें, टी हसन को देख लें, तो काफ़ी सारे श्रेयंका पाटिल को देख लें, सिर्फ स्पिनर भरे हुए हैं, इसीलिए स्पिनर्स को सपोर्ट मिलता है। इसका मतलब ये नहीं कि फास्ट बॉलर का नहीं चलता। फास्ट बॉलर में किसका चल सकता है मैं आपको बता रहा हूँ, पूजा वस्त्राकर का चल सकता है, पूजा वस्त्राकर, सना तो लना में जाने वाली है, ठीक है, बाकी की बात नहीं करेंगे। रेणुका सिंह ठाकुर हो गई, ठीक है, रेणुका सिंह रेणुका सिंह ठाकुर हो गई, जो कि रेणुका रेणुका सिंह ठाकुर का फॉर्म अच्छा नहीं है। ये जो ऊपर में छोरी दिख रही है अपनी रेणुका, इंडिया की अपनी जो प्लेयर है, तो इन्होंने, इनका जो परफॉर्मेंस है ये अभी फ़िलहाल थोड़ा डाउन है, बहुत प्यारी हस्ती है, बहुत प्यारी है ये। उसके बाद बात करेंगे यहाँ पे आशा सोम आशा सोमनाथ स्पिनर है, तो खैर बात नहीं करेंगे। अच्छा, एम सिंह खेलती हैं, बहुत अच्छी खेलती है ये मेघना सिंह, और चलिए इतनी है, ठीक है। तो इसीलिए स्पिनर्स ज़्यादा है, दैट्स वाई सपोर्ट ज़्यादा स्पिनर्स को है, क्लियर। अब बात करेंगे यहाँ पे इस वेन्यू पे ना अभी बहुत सारे इधर एल पी एल के मैचेस हुए, लंका प्रीमियर लीग के एल पी एल के मैचेस। सो यहाँ पे आप देखेंगे तो इंडिया काफ़ी बार जीत चुकी है, है ना, काफ़ी बार जीत चुकी है। पाकिस्तान वालों में दम ही नहीं है भाई, ये तो छुप के वार करते हैं, है ना, जैसे बॉर्डर पे छुप के वार करते वैसे ही ये साले कायर लोग, इनकी कंट्री के कायर आतंकवादी छुप के वार करते हैं इंडिया के ऊपर, है ना। चलिए खैर वो एक अलग चीज़ हो गया। उसके बाद यहाँ पे देख लें आप लोग, बैटिंग फ्रेंडली पिच है, स्पिनर्स को सपोर्ट है, रैनी पिच है थोड़ा सा, बट उस टाइम पे देख लिया जाएगा कि वहाँ पे बारिश हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि कुछ कुछ बारिश हुए हैं, लेकिन आजकल बारिश तो देखते हैं होता है या नहीं होता है, देख लेंगे, है ना, ठीक है। उसको लेकर के आपको टेंशन नहीं लेना है। मैच के बाद कंडीशंस जो भी हो आपको फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिल जाएगा। क्यों मिल जाता है? क्योंकि देखिए जो न्यूजीलैंड वुमेन और इंग्लैंड वुमेन का मैच हुआ था, याद कीजिएगा, एलबेल थी, एलबेल को बोला था हमने कि बहुत कम लोग लिए हैं, एलबेल ने तीन विकेट लिया था, दो तीन विकेट दोस्त, उसके बाद सी डीन को भी लोगों ने, लोग जानते हुए सी डीन को लिए, लेकिन फिर भी सिलेक्शन 50% से कम था, सिलेक्शन 42% सिलेक्शन था। किसका? एल उधर सी डीन का। ये दोनों ने एकदम पूरा धाकर पॉइंट दिया था और बहुत सारे लोगों की टीम में ही नहीं थी वो, खास करके एल बेल। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं। ओके गाइस, तो यहाँ पे आप लोग देख लें, फास्ट बॉलर को वैसे दिखा रहा है भाई, दिखा तो रहा है कि पाँच ही विकेट लिया है, स्पिनर ने तेईस विकेट लिया है भाई। इसके पीछे कारण है बाबर आजम की जो उधर है उसकी क्या बोलते हैं वो, तीन चार पाँच शादी करेगा ना वो, है ना, तो उसकी भी जो है वो लोग करते हैं भाई, छः सात भी कर लेंगे, बोलते बहुत ज़्यादा मन करता है उनका। वीडियो किसी किसी ने देखा है, पाकिस्तान पाकिस्तान वाले का वीडियो जो ना मत देखा करो गाइस, ठीक है, उनको सपोर्ट मिलता है है ना, तभी वो हमारे हमारे व्यूअरशिप से ही वो लोग पैसे कमाते हैं भाई। हम लोग देखते हैं ना, हम इंडिया से बहुत सारे हिंदू भाई हैं जो देखते हैं, मुस्लिम भाई तो खैर देखते हैं, उनकी तो बात ही अलग है। खैर उसमें मुस्लिम भाई बहुत अच्छे हैं अपने इंडिया के, कुछ लोग हैं जो बहुत बुरे करते हैं यार, उधर जम्मू में पनाह देते हैं आतंकवादी को भाई, बहुत बुरा लगता है यार। कठुआ में देख लो, कहीं कहीं पे देख लो, ये अलग अलग टॉपिक रोज़ कर देते हैं हम, शेयर देते हैं, बहुत बहुत बुरा लगता है, बोलना पड़ता है भाई, मैंने बताया ही था कारण क्या है। चलिए खैर यहाँ पे इंडिया वुमेन दो बार जीती है और पाकिस्तान वुमेन एक बार जीती है। खैर यहाँ से अगर देखा जाए ना तो पाकिस्तान वालों को पानी पिला देंगे हम लोग, एक जाहिर सी बात है, पानी तक रोक देंगे, पानी पिलाएंगे नहीं, पानी तक रोक देंगे उनका, है ना, पानी बिना मर जाएंगे वो, ठीक है। चलिए तो वो तो बात अलग हो गया, पानी बिना मार देंगे उनको। 134 पॉइंट है, ठीक है, 134 रन लग सकते हैं, ऐसा कुछ एक्सपेक्ट किया जा रहा है। लेकिन सुन लियो पाकिस्तान वाली महिलाओं, तुम लोगों का दाल इधर नहीं गलने वाला है ना। 134 रन दिखा रहे हैं ना, अगर मैं मानता हूँ कि अगर पाकिस्तान बैटिंग कर ले तो उतना रन बन सकता है, लेकिन अगर इंडिया बैटिंग कर ले तो उतना रन नहीं बन सकता भाई। इंडिया वालों में ताकत ही अलग होता है, सारे धर्म के लोग बहुत खतरनाक होते हैं भाई, ठीक है। इंडिया वालों का बात मत करना, पाकिस्तान वालों, ठीक है। हमारे इंडिया के मुसलमान भाई भी बहुत अच्छे हैं, है ना, सारे लोग ताकतवर है भाई, उनसे पंगा मत लेना। तो एम अली हो गया, ऋचा घोष हो गई। तो देखिए कहने का सीधा मतलब है इनके परफॉर्मेंस के ऊपर अब बात कर लेते हैं, ठीक है। तो एम अली खेलने वाली है, एम अली वैसे बात किया जाए तो ये कीपिंग करेगी, कीपिंग करेगी तो कुछ ना कुछ कैचेस वैचेस तो एक तो पकड़ भी सकती है, इसके ऊपर डाउट तो नहीं है, बट आप ज़्यादा ये ज़्यादा कैच नहीं पकड़ सकती है, क्लियर बात है यहीं से, ठीक है। तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। ऋचा घोष की बात करें, Richa Ghosh is most important player that, पता नहीं किस किन लोगों ने एम अली को ट्राई किया है। भैया देखो, एम अली को ट्राई करने से पहले बता दें, लिमिटेड प्लेयर्स है अपने पास, है ना, विकेट्स गिरेंगे। ये महिला मैच में आपने देखा है विकेट्स तका तक गिरता है, है ना, तका तक तका तक तका तक, फिर दो दो महिलाओं को लेना मेरे ख्याल से अच्छा नहीं रहेगा, है ना। तो यू छेत्री नहीं खेलने वाली है और ए एन एल भी नहीं खेलने वाली, ठीक है, तो इसकी बात नहीं करें, कैसे कैसे नाम है भाई। तो <laughs> एम ऋचा घोष अपने इंडिया से बेस्ट, परफेक्ट, ठीक है। हरमनप्रीत कौर की बात करें, एक हमने ले लिया उधर से, ठीक है, ऋचा घोष को। Harmanpreet Kaur is consistent player. देखिए इन्होंने इनको बैटिंग, ये तो बैटिंग से कुछ ज़्यादा बहुत ज़्यादा करती है, जो भी करती है बैटिंग से ही करती है। अपने मुंबई की कैप्टन है भाई, है ना, वुमेन प्रीमियर लीग का, डब्ल्यू पी एल का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हरमनप्रीत कौर इज कंसिस्टेंट है। खास करके बात यह है कि लगभग से दो तीन विकेट गिरने के बाद ये प्लेयर आती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। स्मृति मंधाना, अब देखो अगर आपको इग्नोर ही करना है ना दोस्त, तो इग्नोर आप करो, मैं रोकता नहीं हूँ। मैं आपको एक सेफेस्ट टीम दे रहा हूँ जिसकी वजह से फाइनल टीम तो नहीं होता, क्योंकि फाइनल टीम कंडीशंस के ऊपर डिपेंड करता है। अब कंडीशंस आप देखेंगे तो पता चलेगा आपको कि यहाँ पे होता क्या है। होता ये है कि कंडीशंस के अकॉर्डिंग टीम्स चेंज होती हैं, प्लेयर्स चेंज होते हैं, कंडीशंस। मान लीजिए कि पाकिस्तान वाले फर्स्ट बॉलिंग करा रहे, तो उस कंडीशन में थोड़ा सा चेंज तो करना पड़ता है, है ना, थोड़ा चेंज तो करना पड़ेगा। ज़्यादा प्लेयर किस कंट्री से आप लेंगे, इंडिया या पाकिस्तान? जाहिर सी बात है, नो डाउट हंड्रेड परसेंट ऐसा होता ही है। इंडिया, इंडिया का भी चाहे जितना भी इधर मैन का मैच हुआ अपने मेंस का, भाई देख रहे हो क्या हुआ है उसके अंदर, सारे प्लेयर तो इंडिया के ही होते हैं भाई ड्रीम टीम में, कहाँ से अदर कंट्री आ गया भाई। ऑस्ट्रेलिया को उधर से रुला दिया रोहित शर्मा ने, है ना, अपने इंडिया वालों में दम है भाई। चलिए, तो स्मृति मंधाना आप ट्राई करें, जिस हिसाब से अभी ये प्लेयर खेल रही है ना, ये भाई हयात दिला दे रही है कि भैया कैप्टन तो आरसीबी के हम ही हैं, फाड़ के रख देंगे, है ना, फाड़ के रख देंगे, समझ लेना। और इधर से अगर ये रन मारने लगी ना तो हरमन आ गई ना, हरमन भी मारती है भाई, है ना। अगर स्मृति मंधाना टिक जाए तो हरमन भी बोलती है भैया आप आरसीबी तरफ से हैं तो हम इधर मुंबई साइड से हैं, ये भी अपनी परफॉर्म करती है ना। उसके बाद अमीन आ गई। अमीन को आप ऐसे ही इग्नोर करना, क्योंकि देखो अमीन को आप ले रहे हो ना तो किस लिहाज से ले रहे हो मैं बता रहा हूँ, ओनली बैटिंग। और बैटिंग में ओनली ये क्या करती है, ओनली ये परफॉर्म करके देती है बैट से। हालांकि देती है ये प्लेयर, क्योंकि उनके तरफ से ही देने वाली है ये, ठीक है। अगर ये उनके तरफ से बहुत देती है तो फिर इसको लेना तो बनता है, है ना। टीम में क्या क्या सोच रहे हो, ऐसे मत सोचा करो, टीम में बोल रहा था मैं, ठीक है। शेफाली वर्मा सिक्सर मशीन भाई, क्या मारती है शेफाली वर्मा, इसको ही पकड़ा देते इसके साथ, ये भी मारते मारते इसको रुला देगी। शेफाली वर्मा तगड़ा प्लेयर है भाई, सिक्स मारती एकदम हिट, क्या बात है। रोहित शर्मा, मैंने तो रोहित शर्मा नाम रख दिया शेफाली वर्मा का, एकदम लड़कों की तरह दिए भाई <laughs> बहुत अच्छी खेलती है। बट देखो मैं बता रहा हूँ, शेफाली वर्मा से थोड़ा सा डर लगा रहता है, पता है क्या, बेचारी मारने के चक्कर में आउट हो जाती है, खेलती बहुत अच्छा। अगर टिक गई ना भाई तो ये टिक गई तो रन, फिर भी आप इससे इतना एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। हाँ, एक मैच में किसमें दिखाया था शेफाली वर्मा ने, टेस्ट में, टेस्ट में भाई इतना रन मारा, इतना रन मारा कि किसके, किस कंट्री के साथ हो रहा था यार, इंग्लैंड वुमन के साथ ना, इंग्लैंड वुमन के साथ नहीं, किसी और कंट्री के साथ हो रहा था। इतना रन मार दिया ना भाई कि एक इनिंग खेल लिया उन लोगों ने टेस्ट में, 600 के करीब रन लगा था, याद करना, अभी हाल ही की बात है। फिर दूसरा राउंड भी खेला ना भाई, बहुत बुरे तरीके से हार गए ये लोग, बहुत। वो जिस जो खेल रहे थे इंडिया वालों में इतना ताकत है। शेफाली वर्मा हिटिंग मशीन है, सिक्सर मशीन है, आप लेके चल सकते हैं। जेमिम को आप इग्नोर कर दीजिए, जेमिम को मैं ज़्यादा प्रेफर नहीं करूँगा। जेमिम भी देखिए ऐसा नहीं है, जेमिम भी ड्रीम टीम के अंदर आती है, ये भी कभी कभार आती है और बहुत कॉमेडी करती है ये। तो दिल्ली से खेलती है ये, दिल्ली से, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू पी एल में। तो ये रियाज की रियाज की बात करें तो ये नहीं खेल रहे फिलहाल, तो बात नहीं करेंगे, खेल भी रही इसकी बात नहीं करेंगे, इनकी बात क्या करना है यार, देख लेंगे टाइम पे। प्लेयर है तो अपने ड्रीम टीम के अंदर तो ज़रूरी है ना दोस्त, तो टाइम पे हम लोग देख लेंगे, उसका टेंशन नहीं लेना है आप लोगों को, ठीक है। इन लोगों को तो ऐसे भी देख के हंसी आता है बेचारों को। कटोरा लेके आ जाना, ठीक है, सारे इंडियन से एक एक सिक्का डाल देंगे, पाकिस्तान से जो देख रहा होगा तो तुम लोग भी आ जाना। बाकी की बात नहीं करेंगे। ये कैसे हंस रही है देखो तो, लग रहा है दो दिन से खाना नहीं मिला इसे, इसलिए ऐसे कर रही है। चलिए हेमांता हो गया। हेमांता वैसे तो कंसिस्टेंट नहीं मानी जाती है, लेकिन परफॉर्म कभी कभार ये भी करती है, कभी कभार, हमेशा नहीं, कंसिस्टेंट नहीं है ये, ठीक है। तो हेमांता वैसे देखते हैं खेलती नहीं खेलती, नहीं खेलेगी मोस्ट प्रोबेबली, देख लेते हैं, अगर खेलती है तो इग्नोर आप कर सकते हैं, और समटाइम्स आप इसे ट्राई भी कर सकते हैं। हेमांता बहुत अच्छी खेलती है, चलिए कोई बात नहीं, टीम के लिए कंट्रीब्यूट कभी कभार करती हैं बहुत अच्छी तरीके से, है ना। शेरावत की बात करें, श्वेता शेरावत की, ये भी कंसिस्टेंट तो नहीं है, बट हाँ ये भी अच्छी खेल लेती हैं। अब बात आता है सीधा, क्योंकि इनके तरफ से ऑप्शन कहाँ बच रहा है, अमीन है, अमीन को ले लेते हैं, क्या करेंगे, कोई ऑप्शन भी नहीं बच रहा है फिलहाल के लिए, ले लेते हैं। जेमिम भी है भाई, जेमिम को कम मत समझना, ये भी परफॉर्म करने वाली है। शेफाली वर्मा नहीं तो जेमिम, किसी एक को लो, पक्का परफॉर्म करेंगे, गारंटी। अब भैया दीप्ति को कैसे छोड़ सकते हो, दीप्ति इज कंसिस्टेंट भैया। अगर फर्स्ट बॉलिंग कर दिया इंडिया वालों ने तो पाकिस्तान वालों का तो वैसे ही पुंगी बच जाएगा, और पुंगी बच गया तो ज़्यादा रन लगेगा नहीं, और ज़्यादा रन लगेगा नहीं तो दीप्ति शर्मा क्या कर पाएगी, ओनली बॉलिंग से कुछ कर पाएगी। हाँ कब क्या कुछ कर सकती है, अगर फर्स्ट बैटिंग हो इंडिया का, रन्स लगेंगे, बहुत रन लगेंगे नो डाउट। अब विकेट्स क्यों गिरते हैं मैं आपको बता रहा हूँ, देख लीजिए, कोई भी प्लेयर हो वो कोशिश ये करता है लास्ट लास्ट टाइम पे, भैया अब ओवर <clears throat> कम बचे हैं, और उस सिचुएशन में वो हिट करने के चक्कर में आउट होता है। दैट्स वाई ये बोला जाता है कि दीप्ति शर्मा आके अगर दस पंद्रह गेम दस पंद्रह गेंद भी खेल ले तो रन मार देगी, और रन मार देगी ना भाई तो बॉलिंग में आके तहल तहलका मचा देती है, तो कैप्टन के रूप में एक टॉप चॉइस हो जाती है, समझ रहे हो, उस सिचुएशन के लिए। ए बाबर आजम की बात करें, बाबर आजम का ही नाम याद आता है, कॉमेडी है वो तो, है ना। तो इसको आप देख सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं, ट्राई करके चलो, बैटिंग बॉलिंग दोनों करती है। अब इसका मतलब ये नहीं कि ड्रीम टीम के अंदर आ ही जाए, है ना, बट मोस्ट प्रोबेबली ये विकेट्स लेती है और बैटिंग भी करती है ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चलिए पूजा वस्त्राकर भाई बहुत बहुत कंसिस्टेंट बॉलर दिख रहे हैं अभी फिलहाल तो, बहुत बहुत कंसिस्टेंट, हर मैच के अंदर एक विकेट, दो विकेट, तीन <laughs> क्या है भाई पूजा वस्त्राकर एक नंबर। सना को देखें, सना को आप ले सकते हो, ऐसा नहीं है सना को लेना है ना लेना है वो आपकी चॉइस है, मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, आप ले सकते हैं क्योंकि बॉलिंग भी कर लेती है वो। और ख़ास करके मैं बता रहा हूँ पाकिस्तान के बैट्समैन को ज़्यादा मत लेना। क्यों मत लेना, क्योंकि वो देखिए वो लोग बाद में कंट्रीब्यूट कर देती है, डाउट नहीं। और कोई भी टीम के अंदर आप खुद समझ सकते हैं कि सारे प्लेयर इंडिया के नहीं हो सकते हैं, लेकिन मोस्टली प्लेयर इंडिया के होंगे, मैचेस जितना हुआ भी। तो इसके अंदर भी कुछ ना कुछ अपने को विकेट्स जब इनके गिरते हैं तो कंट्रीब्यूट करने के लिए लोग आते हैं, तो सना इसलिए आ जाती है। अब चलो आप लोग बता देते हैं, बाकी को इग्नोर कर देते हैं, संजीव संजना नहीं खेलने वाली है। अब बात करेंगे रेणुका सिंह ठाकुर को इग्नोर कर देंगे। रेणुका जी इस बार के लिए माफ़ करना, बहुत मेहनत कर रही है रेणुका सिंह। रेणुका सिंह बेचारी का पूरा चेहरा सूख गया भाई बॉलिंग करते करते, बहुत बहुत बुरे दौर से गुजर रही है रेणुका सिंह। अगर आप वीडियो देख रहे हो ना, घबराना मत, ठीक है, हार मत मानना रेणुका सिंह, बहुत अच्छी गलती हो आप। चलिए बेचारी आरसीबी साइड से उस टाइम पे खेल रही थी बहुत, लेकिन जीत गए आरसीबी, आरसीबी वुमेन है ना, जीत गए। इकबाल की बात करें, इकबाल को लेना ना लेना वो आपकी चॉइस है, मैं बट ले रहा हूँ, क्या करेंगे देखेंगे, दोनों में से किसी एक को ही लेंगे हम लोग, ठीक है, दोनों में से किसी एक को नहीं पका वो नहीं, वो छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो, ना छुओ उसे, ना छुओ उसे। Okay Radha Yadav is important भाई साहब, राधा यादव आंसू दिला, आंसू याद दिला देगी, बट मैं सोच रहा हूँ ना कि इन पाकिस्तानियों को नहीं लेने का, हट यार चल निकल, दो बॉलर ले लेते, तीन को लेके क्या करूँगा मैं। तो यहाँ पे आशा शोभना है, श्रेयंका पाटिल है, और भैया आशा शोभना और श्रेयंका पाटिल ये दोनों ही ज़बरदस्त है, श्रेयंका पाटिल तो खास करके। तो आशा शोभना को फिलहाल हम ले रहे हैं और इंडिया के भाई प्लेयर्स को लेंगे भाई, जाहिर सी बात है, पाकिस्तानियों को सपोर्ट नहीं करने का। कितना लिया मेरे को पता नहीं है, बट फिलहाल के लिए क्या करते हैं ना, अपनी क्यून क्यूट क्वीन को स्मृति मंधाना को हम लोग कैप्टन दे देते हैं as a grand league risky risky नहीं बोल सकते, जिस तरीके से कंसिस्टेंट है अभी स्मृति मंधाना, अभी क्या यार बहुत अच्छी खेलती हैं और हरमन भी खेलती हैं, बैटिंग लाइनअप फ़र्क होता है ना। तो ये स्मृति मंधाना ओपनिंग करते हुए दिखती हैं और इनका पोजीशन ही वही है। और यहाँ पे बात करें शेफाली वर्मा, ये भी ओपनिंग करते दिखते हैं। हरमन दो एक दो विकेट गिर जाए भैया, उसके बाद आती है ऋचा घोष, तीन चार विकेट गिर के क्रूशियल सिचुएशन में भाई संभालती है गेम को। दीप्ति शर्मा भी वही है भाई, ये भी हिटिंग करने में एक नंबर जानी जाती है। पूजा वस्त्राकर भी आएगा तो परफॉर्म करेगी। इन लोगों में है तो दीप्ति शर्मा को मैं क्या वॉइस कैप्टन देता हूँ फिलहाल के लिए। पूजा वस्त्राकर को बहुत लोगों ने दिया है, तो ये बात है। राधा यादव को बहुत लोगों ने दिया है, अच्छा दे सकते हैं, ग्रैंड लीग डिफरेंशियल आप दे सकते हैं। अब पाकिस्तान के कितने प्लेयर को लिया है हमने, हमने मुश्किल से हम लोगों को क्या करना है, चार लोग को, चार इनके तरफ से खिलाड़ी को ले सकते हैं।
वैसे तो सच बताएं तो इंडिया की जो टीम है, इंडिया के जो भी मैचेस हो रहे हैं वो पाकिस्तान के साथ होना ही नहीं चाहिए। ये कंपटीशन कंपैरिजन कब तक चलेगा? ये खुद बहुत सारे मुस्लिम भाइयों के मुंह से ही हमने सुना है, वो बोलते हैं कि नहीं भाई इनके साथ नहीं होना चाहिए मैच। ये कंपटीशन करते हैं ना भाई, ये बाप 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 बार बार करते हैं भाई। तो बेटा है तो बेटा बेटा से बेटा को बार बार हराना अच्छा नहीं लगता, कंपैरिजन करना ही नहीं चाहिए। बाप बार बार साबित थोड़ी ना करना पड़ता है इन लोगों के साथ। इधर ये साले उस टाइम टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जब विकेट गिरा भाई, एक सौ इक्कीस रन की कितना लगा था, ये लोग तो खुशी के मारे पागल ही हो गए साले पाकिस्तान वाले। उधर जब हार गए तो मुंह लोड़ा की तरह बनाकर भाई <laughs> चलिए उनकी बात नहीं करेंगे। <laughs> ओके सो अगर आप डिफरेंशियल की बात कर लें कि ग्रैंड लीग में कौन कौन आ सकते हैं, तो इसमें आपको मैं अलग अलग कलर से चूज़ कर लेता हूँ। कभी कभार बहुत डिफरेंशियल हरमन आ सकती हैं। उसके बाद आप देखें तो स्मृति मंधाना तो टॉप प्लेयर है ही भाई, कुछ उसके ऊपर डाउट नहीं होना चाहिए। शेफाली वर्मा को मैं कैप्टन के रूप में तो नहीं चुनने वाला, क्योंकि कैप्टन भाई थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। ऋचा घोष बहुत बाद में खेलती है तो ऋचा घोष को तो फिर रहने देते हैं। पूजा वस्त्राकर को बॉलिंग के लिहाज से हम लोग ले सकते हैं कि खतरनाक कभी कभार अपना सिचुएशन दिखाती है। यहाँ पे दीप्ति शर्मा को हम लोग ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा अगर किस्मत ख़राब रहा हम लोगों का तो ये साली आ जाएगी, है ना, ऐसे प्लेयर आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बात कर ले तो भाई सना को तो बिल्कुल नहीं। अपने इंडिया के जो बॉलर्स हैं ये डिफरेंशियल आ सकते हैं, डिफरेंशियल तो आप ट्राई कर सकते हैं, इसके ऊपर मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, ठीक है। तो यही कुछ है नाम चेहरे जो सामने है भाई, जिसमें स्मृति मंधाना, दीप्ति शर्मा, पूजा वस्त्राकर, राधा यादव, आशा शोभना, इन लोगों को बॉलिंग के लिहाज से ले सकते हो और बैट, बैटिंग के लिहाज से हरमन और स्मृति मंधाना को, ठीक है जी। ओके भाई, ठीक है। तो ये हमारा डेमो अकाउंट है। अब इसका टीम फाइनल हम लोग टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर देंगे। कंसिस्टेंट में आप पाकिस्तान से कितना ही उम्मीद कर सकते हो, उनके ऑलराउंडर एक दो ले लोगे बस बात खत्म भैया। अब इनके बैट्समैन को तो नहीं लेना है, बात क्लियर है। एक दो ले सकते हैं भाई, अब एक एक को तो ले सकते हैं, एक से ज़्यादा नहीं बैट्समैन बैट, बैटिंग से। ओके सो यहाँ पे आपको फिल्टर पे टाइप करना है, मेरा डेमो अकाउंट है। उस पर टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे अमाउंट सेलेक्ट करना है, कितने अमाउंट का आपको खेलना है। एंड अमाउंट सेलेक्ट करने के बाद आपको चूज़ करना है कि आपको कितने लोगों के साथ खेलना है। दो लोगों के साथ अप्लाई करो आप। टेलीग्राम पे आप आओ, सेम टीम यूज़ करो, हम खुद बता देंगे कौन हेड टू हेड में यूज़ करना है नहीं करना है। इस मैच को आप हेड टू हेड में यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको यहाँ पे इस टीम के अंदर, इस मैच के अंदर आपको हेड टू हेड लगा सकते हैं आप। इसका रेशियो हमने आपको बताया था कि आपको जिस अमाउंट का हमेशा खेलते हैं उसी अमाउंट का हमेशा खेलना। मान लीजिए 120 का आप खेलते हैं हमेशा तो 120 का ही खेलना। थोड़ा कम खेल सकते हैं, पैसा नहीं है तो, या फिर उसमें दिन भी ना खेले कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कहने का मतलब ये कि किसी में पंचा ये 120 वाला और किसी में एक सौ दो सौ पंचानवे वाला मत खेलना, वरना होगा क्या, ये तो जीत जाओगे चले ये वाला हार जाएंगे हम लोग, तो दिक्कत हो जाएगा दोस्त हम लोगों के लिए। तो इस बात को समझना है। फिर मान लीजिए फिर पंचानवे का खेलेंगे, जीत भी गए तो क्या हुआ, माइनस तो इधर ऑलरेडी हो चुका है बहुत ज़्यादा।
तो भाई मेरे ऐसे कभी मत खेलना। अगर आप ये खेल रहे हो, मान लो एक खेल लिया जीत लिए, पैसा डबल हो गया, फिर एक खेल लिए जीत गए, पैसा डबल हो गया, तो अपने पास चार सौ चार सौ पाँच सौ रुपये हो गए, चार सौ रुपये हो गए ना अपने पास। तो चार सौ रुपये पास हो गए, तो अगर उसमें से दो सौ बैंक में ले लेते हैं हम लोग, ध्यान से सुनना, उसमें से मान लो चार सौ हो गया, दो बार जीत गए तो चार सौ हो गया रुपये हमने अपने पास, चार सौ हो गया ना, तो दो सौ बैंक में ले लेंगे, सौ रुपये प्रॉफिट, मज़ा आ गया, सौ रुपये प्रॉफिट आ गया। अब सौ रुपये जब प्रॉफिट आ गया तो दो सौ रुपये बैंक में मार लिया, तो सौ रुपये प्रॉफिट विड्रॉ कर लिया बैंक में, अभी सौ रुपये एक्स्ट्रा ही गया बैंक में, मन खुश। दो सौ रुपये ड्रीम इलेवन में रखेंगे, जिसमें से जिसमें से सौ रुपये फिर एक सौ बीस रुपये लगा देंगे इसके अंदर, रेशियो है। अब उस मैच को अगर हम हार भी जाते हैं ना, तो अपने पास फिर भी पैसे हैं खेलने के लिए, बैंक से नहीं कटाना पड़ेगा, बैंक में तो एक्स्ट्रा पैसा भी है और ड्रीम इलेवन में भी है। इसीलिए कभी भी रेशियो से चलने का, रेशियो से चलेंगे तो आप अगर कोई भी मैच जीतते हैं हारते हैं फ़र्क नहीं पड़ता है उससे, क्योंकि हम लोगों के टीम को यूज़ करके आप मैक्सिमम मैचेस विन करते हैं, ठीक है। किसी भी कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करने से पहले देख लें कि सामने वाला पर्सन है कैसा भैया, कहीं वो खतरनाक खिलाड़ी तो नहीं है। जैसे इधर इसको देख लीजिए, तेईस सौ कॉन्टेस्ट खेला है, विन रेट उतना खास तो नहीं है, ठीक ठाक है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं ऐसे लोगों के साथ, ठीक है। स्किल स्कोर कम हो, ध्यान रखना, अगर 500 के करीब स्किल स्कोर वाला बंदा मिल जाता है, दिन भर स्क्रॉल करना, दिन भर अगर ऐसा मिल जाए तो सोने पे सुहागा, ज़्यादा कॉन्टेस्ट ना खेला हो सोने पे सुहागा, विन रेट कम हो सोने पे सुहागा, ऐसे लोगों के साथ खेलें आप, विन हो जाएगा गारंटी, चाहे कैसे भी लोगों के साथ खेल लें। उज्जवल भाई का टीम यूज़ कर रहे हैं तो आप आइए टेलीग्राम पे। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much guys, thank you so much for watching this video.